नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है redmi 13c 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन का सेटअप कंप्लीट करोगे उसके तुरंत बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये सभी 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आपको भी अपने फोन में इस फीचर को इनेबल करना है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, लॉक स्क्रीन में, और यहाँ पे होगा डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, आपको इसे ऑन करना है। लेकिन अगर आप होम पेज पे कहीं पे भी डबल टैप करोगे तो ये फीचर आपके फोन में काम नहीं करेगा। डबल टैप यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, आप देख सकते हो। ये केवल काम करता है जब आपका फोन लॉक होता है तभी ये वर्क करता है इस तरीके से। अगर आपको इस फीचर को होम पेज पे भी इनेबल करना है तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, फिर आपको विजेट पे टैप करना है और यहाँ पे होगा लॉक, आपको इस पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करना है अपने हिसाब से किसी भी प्लेस पे। तो अब लॉक करना काफी आसान है, बस आपको करना है वन टैप, लॉक के आइकन पे टैप कीजिए, आपका फोन लॉक हो जाएगा। अनलॉक करने के लिए फिर वेक करने के लिए डबल टैप कीजिए। इस तरीके से आप अपने फोन को लॉक अनलॉक कर पाओगे काफी आसानी से। जैसे कि आपको पता होगा, अगर आपका फोन लॉक होता है और अगर आपको ऐसे में इसे अनलॉक करना हुआ फिंगरप्रिंट सेंसर के जरिए, तो आपको अपने फिंगरप्रिंट सेंसर पे प्रेस करना होता है, मतलब कि दबाना होता है, तभी आप अपने फोन को अनलॉक कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो आप फिंगरप्रिंट सेंसर पे केवल टैप करके भी, मतलब कि टच करके भी अपने फोन को अनलॉक कर सकते हो, आपको प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, फिंगरप्रिंट अनलॉक में, और यहाँ पे होगा ये ऑप्शन फिंगरप्रिंट रिकॉग्निशन, आपको इस पे टैप करना है प्रेस पे, और आपको यहाँ पे सेट करना है टच पे। इसके बाद अगर मेरा फोन अब लॉक होता है, मुझे अनलॉक करना हो तो मुझे अब करना है केवल सेंसर पे टैप, टच करोगे आपका फोन अनलॉक हो जाएगा। आप देख सकते हो, अब आपको प्रेस नहीं करना पड़ेगा। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फोन में डायरेक्ट फेस अनलॉक को इनेबल कर सकते हो, मतलब कि आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, आपका फोन हो जाएगा डायरेक्ट फेस अनलॉक। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, फेस अनलॉक पे टैप कीजिए और ये जो ऑप्शन है स्टे ऑन लॉक स्क्रीन, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपको अब एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, आपका फोन हो जाएगा डायरेक्ट फेस अनलॉक। आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से। मान लीजिए आपका फोन लॉक है और ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहता है तो काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना नहीं, किसी भी टॉगल को काफी इजीली ऑन ऑफ कर सकता है, आप देख सकते हो। अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब इसे कोई भी एक्सेस ना कर पाए तो आप इसे ब्लॉक कर सकते हो लॉक स्क्रीन पे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, Item shown on the lock screen पे टैप कीजिए और ये जो ऑप्शन है नोटिफिकेशन शेड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे और ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो जब आपका फोन अनलॉक होगा तभी आप उसे एक्सेस कर पाओगे। इस तरीके से आप अपने फोन में YouTube को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि आप अपने फोन में डिस्प्ले को ऑफ करोगे फिर भी आपके फोन में YouTube का जो ऑडियो है प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, और यहाँ पे है नीचे वीडियो टूल बॉक्स, इसे ओपन कीजिए, दोनों को ऑन कीजिए और ये है वीडियो ऐप्स को मैनेज करने का ऑप्शन, टैप कीजिए। आपको यूट्यूब को यहाँ पे ऑन करना है। अगर यहाँ पे यूट्यूब नहीं होता तो यहाँ पे होगा, आपको उसे इस तरीके से ऑन करना है, फिर यूट्यूब यहाँ पे शो करेगा। इसके बाद अगर आप यूट्यूब को ओपन करोगे तो आपको लेफ्ट साइड में मिलेगी एक लाइन, ये है वीडियो टूल बॉक्स, आपको इस पे स्वाइप करना है और यहाँ पे होगा ये option play sound with screen off, मतलब कि मान लीजिए आप इसे प्ले करते हो तो आपको उस ऑप्शन पे टैप करना है, फिर करिए ओके। आप देखोगे मैंने डिस्प्ले को ऑफ कर दिया फिर भी यूट्यूब बैकग्राउंड में प्ले हो रहा है। इस फोन में पावर मेनू को एक्सेस करने का तरीका थोड़ा अलग है। आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप दोनों के एक साथ प्रेस करना होता है और आपको मिलता है ये पावर मेनू, जहां से आप अपने फोन को रिस्टार्ट और पावर ऑफ कर सकते हो। हालांकि अगर आप चाहो तो केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके भी इसे इनेबल कर सकते हो, आपको दो बटन पे लॉन्ग प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना होगा सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, जेस्चर शॉर्टकट में, और यहाँ पे होगा लॉन्च गूगल असिस्टेंट, आपको इसे ओपन करना है और आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिल जाएगा ये पावर मेनू, आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। अगर आप ओपन करोगे रिसेंट ऐप्स को तो आपको ऊपर में मिलते हैं ये शॉर्टकट आइकन, इसे कहते हैं सजेशंस। अगर आपको इसे यहाँ से हाइड करना है, यहाँ से रिमूव करना है तो आप इसे रिमूव भी कर सकते हो। उसके लिए आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, फिर आपको सेटिंग्स के आइकन पे टैप करना है, मोर पे टैप कीजिए और नीचे आपको मिलेगा ये ऑप्शन शो सजेशन, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद आप देखोगे अब आपको ऊपर में जो शॉर्टकट्स आइकन से शो नहीं करेंगे, अब हमने इन्हें रिमूव कर दिया है ऊपर से। आपके फोन में कितनी रैम अवेलेबल है और कितनी रैम यूज हो रही है अगर आपको जानना हुआ तो आपको जाना है रिसेंट ऐप में और ऊपर में आपको यहाँ पे मिलेगा रैम इन्फो। तो यहाँ पे आप चेक कर पाओगे कितनी रैम अवेलेबल है और ये है टोटल रैम। तो अगर आपको भी इस तरीके से रैम स्टेटस को शो करना है तो आपको जाना है होम पेज पे, लॉन्ग टैप कीजिए, फिर आपको गियर के आइकन पे टैप करना है और मोर पे टैप कीजिए, नीचे आपको मिलेगा शो मेमोरी स्टेटस, आपको इसे ऑन करना है। आप जब भी किसी भी ऐप या वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को एंटर करते हो तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के लेटर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से आप देख सकते हो। तो बगल में अगर कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से लेटर शो ना करें तो आप इन्हें हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, प्राइवेसी में और यहाँ पे हो गया ऑप्शन शो पासवर्ड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर मैं पासवर्ड को एंटर करूंगा तो अब आपको लेटर शो नहीं करेंगे, अब आपको शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स इस तरीके से।
आप इस फोन में अपने सभी कॉल्स को रिकॉर्ड कर सकते हो ऑटोमेटिकली, और वो भी बिना किसी अनाउंसमेंट के, मतलब कि सामने वाले को पता चले बिना आप उसके कॉल को रिकॉर्ड कर पाओगे। तो इसके लिए आपको फोन ऐप को ओपन करना है, फिर आपको गियर के आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे होगा कॉल रिकॉर्डिंग, ये रहा। आपको इसे ओपन करके जो ऑप्शन है रिकॉर्ड कॉल्स ऑटोमेटिकली, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद आपके सभी कॉल्स होंगे ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड, और जो भी कॉल्स आप रिकॉर्ड करोगे उसे होंगे आपके माई फाइल्स में, तो आपको इसे ओपन करना है। सर्च कीजिए कॉल और आपको मिलेगा ये फोल्डर कॉल रिकॉर्डिंग का, आपको इसे ओपन करना है और ये रहे कॉल रिकॉर्डिंग, आप यहाँ से उसे प्ले कर पाओगे। इस फोन में आपको मिलता है कॉल वेटिंग का फीचर, जिसे बाय डिफॉल्ट ऑफ रखा गया है। अगर आपको इसे ऑन करना है तो आपको जाना है फोन ऐप में, गियर के आइकन पर टैप कीजिए और यहाँ पे होगा कॉल वेटिंग, आपको इसे ओपन करके इसे ऑन करना है, टर्न ऑन कीजिए। इसके बाद बैक जाइए और यहाँ पे होगा एडवांस का ऑप्शन, इसे ओपन कीजिए और ये है कॉल वेटिंग नोटिफिकेशन, टैप करके आपको सेट करना है पहले पे। तो इसका मतलब क्या है, मान लीजिए आप पहले से किसी कॉल पे हो और अगर आपको ऐसे में कोई और दूसरा कॉल आता है तो आपके फोन में एक साउंड प्ले होगा कंटिन्यूसली, ताकि आपको पता चले कि आपके फोन में और कोई कॉल आ रहा है। इस फोन में अगर कोई भी इनकमिंग कॉल आता है तो केवल रिंगटोन प्ले होती है, वाइब्रेशन नहीं होता। तो अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपके फोन में रिंगटोन भी बजे और वाइब्रेशन भी हो, तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, साउंड एंड वाइब्रेशन में, और यहाँ पे होगा नीचे ऑप्शन वाइब्रेट फॉर कॉल्स, आपको इसे ऑन करना है। मान लीजिए आपको किसी फोटो में से जो टेक्स्ट है उसे कॉपी करना है या फिर जो टेक्स्ट है उसे ट्रांसलेट करना है अपनी भाषा में, तो मान लीजिए ये जो टेक्स्ट है उसे मुझे ट्रांसलेट करना है हिंदी में, तो आपको मेनू पे टैप करना है और ये रहा गूगल लेंस, इस पे टैप कीजिए। फिर यहाँ पे है सर्च का ऑप्शन, टैप करोगे तो आप इस तरीके से उसे कॉपी कर पाओगे। ये रहा कॉपी का ऑप्शन। अगर आपको इसे करना है ट्रांसलेट तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको ट्रांसलेट का। अब जो ये टेक्स्ट है हो जाएगा हिंदी में ट्रांसलेट, आप देख सकते हो। हालांकि आप अपने हिसाब से कोई भी लैंग्वेज यहाँ पे सेट कर सकते हो। हिंदी के प्लेस पे अगर आपको करना है गुजराती, मैंने अब यहाँ पे किया है गुजराती, तो गुजराती यहाँ पे शो होगा। इसके अलावा अगर आपको किसी डॉक्यूमेंट को स्कैन करके उसे कॉपी करना है या फिर ट्रांसलेट करना है तो आप ऐसा भी कर सकते हो। आपको कैमरा ऐप को ओपन करना है, उस डॉक्यूमेंट को स्कैन करना है और ऊपर में आपको मिलेगा ये लेंस का आइकन, आपको इस पर टैप करना है और आप जैसे यहाँ पे करोगे ये तो यहाँ पे आपको मिलेगा ट्रांसलेट का ऑप्शन, टैप कीजिए। अब जो टेक्स्ट है हो जाएगा ट्रांसलेट गुजराती में, आप देख पा रहे हो ये हो चुका है गुजराती में ट्रांसलेट। अगर आप कोई भी टेक्स्ट कॉपी करते हो तो जो कंटेंट होता है सेव होता है क्लिपबोर्ड में। हालांकि इस फोन में क्लिपबोर्ड मिल जाता है लेकिन उसे इनेबल नहीं किया गया है। तो क्लिपबोर्ड को अगर आपको इनेबल करना हुआ तो आपको सबसे पहले कीबोर्ड को ओपन करना होगा और यहाँ पे मेनू के आइकन पे टैप करना है, आपको मिलेगा यहाँ पे क्लिपबोर्ड, उसे ओपन कीजिए और आपको क्लिपबोर्ड के टॉगल को ऑन करना है। मान लीजिए मुझे इस कंटेंट को कॉपी करना है तो मैं करूंगा इसे कॉपी, तो मैंने इस पे लॉन्ग टैप कर दिया है। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन, कॉपी कीजिए। अब इसे हो चुका है क्लिपबोर्ड में, तो अगर आपको इसे एक्सेस करना हुआ तो आपको कीबोर्ड को ओपन करना पड़ेगा और ये रहा आपका कॉपीड कंटेंट। इसके अलावा अगर आपने जो भी कॉपी की है सभी को करना हुआ एक्सेस तो यहाँ पे मिलेगा क्लिपबोर्ड का आइकन, टैप कीजिए। ये रहे सभी कंटेंट जो आपने कॉपी किए हैं। आपको जिसे भी पेस्ट करना है आपको उस पर टैप करना है, वो पेस्ट हो जाएगा, आप देख सकते हो।
इस फोन में आपको मिलता है ड्यूल ऐप का फीचर, मतलब कि आप एक ही ऐप को दो अलग अलग तरीके से इस फोन में यूज कर पाओगे। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, ऐप्स में, और यहाँ पे होगा ड्यूल ऐप्स, आपको इसे ओपन करना है। क्रिएट पे टैप कीजिए। तो जिन किसी ऐप्स को आपको ड्यूल ऐप में इनेबल करना है आपको उसे ओपन करके टॉगल को ऑन करना है, टर्न ऑन कीजिए। इसके अलावा मुझे इनेबल करना है इंस्टाग्राम को, और इसके अलावा फ़ोन पे, अमेजोन, और यहाँ पे अगर मुझे यूज़ करना है नेटफ्लिक्स को तो मैं उसे भी इनेबल कर सकता हूँ। जीपे को भी आप इनेबल कर सकते हो ड्यूल ऐप में। तो मैंने इन सभी ऐप्स को ड्यूल ऐप में इनेबल कर दिया है। अगर मैं जाऊंगा ऐप ड्रॉअर में, आपको मिलेंगे दो ऐप, अमेजोन दो शो कर रहे हैं, इसके अलावा नेटफ्लिक्स, इंस्टाग्राम और जीपे, फ़ोनपे भी दो शो कर रहे हैं, मतलब कि ड्यूल ऐप इनेबल हो चुके हैं। और जब आप इन्हें ओपन करोगे तो इस तरीके से ये ओपन होंगे। अगर आप चाहते हो जब भी आपके फोन में कोई भी नई नोटिफिकेशन आए तो आपके फोन में डिस्प्ले ऑन हो जाए, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। आपको जाना है सेटिंग्स में, लॉक स्क्रीन में, और यहाँ पे हो गए option wake lock screen for notification, इसे ऑन कीजिए। तो मेरे फोन में डिस्प्ले ऑफ है, अगर मुझे ऐसे में कोई मैसेज आता है तो आप देखोगे मेरे फोन में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने फोन के स्टेटस बार पे रियल टाइम नेटवर्क स्पीड को भी इनेबल कर सकते हो, मतलब कि आपके फोन में इंटरनेट कितने स्पीड पे चल रहा है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, और यहाँ पे होगा स्टेटस बार, आपको इसे ओपन करना है और ये जो ऑप्शन है शो कनेक्शन स्पीड, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर आप गौर करोगे तो आपको ऊपर में मिलेगा यहाँ पे नेटवर्क स्पीड। मान लीजिए आपका फोन लॉक है, डिस्प्ले ऑफ है, और ऐसे में अगर आपको जल्दी से टॉर्च या फिर कैमरा को लॉन्च करना हो तो कैसे करोगे, तो उसके लिए आपको इनेबल करने हैं दो शॉर्टकट। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, जेस्चर शॉर्टकट में, लॉन्च कैमरा में, और आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है। Double press volume down, back जाइए, टर्न ऑन फ्लैश लाइट, इसे ओपन करके इसे ऑन करना है। तो मान लीजिए मेरा फोन लॉक है, डिस्प्ले ऑफ है, अगर ऐसे में मुझे टॉर्च को लॉन्च करना हुआ तो आपको पावर की पे डबल प्रेस करना है, आपके फोन में ओपन होगा टॉर्च। अगर आपको इसे ऑफ करना है तो कीजिए फिर से डबल प्रेस, आपके फोन में ये ऑफ हो जाएगा। अगर आपको ओपन करना है कैमरा ऐप को तो आपको वॉल्यूम डाउन पे करना है दो बार प्रेस, इस तरीके से कैमरा होगा ओपन। अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब आपके फोन के लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे आपकी इन्फो शो करे, आपका नाम या आपका कोई भी नंबर, तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। इसके अलावा जो लॉक स्क्रीन स्टाइल है आप उसे भी चेंज कर सकते हो। तो आपको अपने फोन में जाना है सेटिंग्स में, लॉक स्क्रीन में, लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट में, और यहाँ पे होगा लॉक स्क्रीन ओनर इन्फो, इस पर टैप कीजिए और यहाँ पे आपकी इन्फो आपको टाइप करनी है। मैं यहाँ पे टाइप करूंगा ES Techno, ओके कीजिए। इसके अलावा आप जो क्लॉक स्टाइल फॉर्मेट है उसे भी चेंज कर सकते हो। अगर आपको इसे चेंज करना है इस स्टाइल में तो इस स्टाइल पे टैप कीजिए। तो अब अगर अपने फोन को लॉक करोगे तो आपको मिलेगा इस तरीके से ये क्लॉक स्टाइल फॉर्मेट, आप यहाँ देख सकते हो, और यहाँ पे आपकी इन्फो भी शो करेगी।
इस फोन में आपको मिलता है गेम टर्बो का शानदार फीचर। तो अगर आप किसी भी गेम को ओपन करोगे आपको मिलेंगे शानदार गेमिंग फीचर। तो गेम टर्बो को इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, और यहाँ पे होगा गेम टर्बो, ये रहा, आपको इस पर टैप करना है। फिर आपको सेटिंग्स पे टैप करना है और यहाँ पे होगा गेम टर्बो, इसे ऑन कीजिए। फिर आपको परफॉर्मेंस पे टैप करना है और आपको इसे भी ऑन करना है, परफॉर्मेंस को इसे ऑन कीजिए। फिर बैक जाइए और यहाँ पे होगा प्लस का साइन, टैप कीजिए। जो भी गेम्स आपको ऐड करने हैं गेम टर्बो में आपको उसे ऐड करना है। मैं ऐड करूंगा उस गेम को, तो मैं इसे ऑन करूंगा, इसे क्लोज कीजिए। तो जब भी मैं उस गेम को ओपन करूंगा मुझे शो करेगा गेम टर्बो पैनल, ये लाइन शो करेगी, आपको स्वाइप करना है यहाँ पे और आपको मिलेंगे गेम टर्बो के फीचर्स। तो आप यहाँ पे डीएनडी को ऑन कर सकते हो, गेमिंग के दौरान स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर सकते हो, रिकॉर्डिंग कर सकते हो और यहाँ पे स्क्रीन को टर्न ऑफ भी कर सकते हो, कास्टिंग कर सकते हो। वॉइस चेंजर का फीचर भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, तो आप जो वॉइस चेंजर है उसे भी ऑन कर सकते हो गेमिंग के दौरान। और गेमिंग के दौरान आप अपने मेमोरी स्टोरेज और परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो ताकि आप अपने गेमिंग को काफी अच्छे से प्ले कर सको। दोस्तों तो ये थी वो 20 सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके 13c 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।